नमस्कार, स्वागत है एक नए वीडियो में। वर्ल्ड कप फुल मोड पे ऑन है, विराट बैटिंग कर रहे हैं, स्कोर कर रहे हैं। इसी तरह हमारा क्वार्टरली रिजल्ट भी ऑन है और लगातार रिजल्ट आ रहे हैं। आज हम Kotak Mahindra Bank और ICICI Bank के रिजल्ट देखेंगे, क्या दिखा रहा है। मार्केट एक्सपेक्टेशन काफ़ी ज़्यादा थी, मैं कुछ एस्टिमेशंस देख रहा था, अ, बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस थी। I don't think कि किसी एक्सपेक्ट, अ, किसी भी एक्सपेक्टेशन पे या एस्टिमेशन पे ये पूरे तरीके से खरे उतरेंगे, फिर भी देख लेते हैं। Kotak Mahindra Bank से हम शुरुआत करते हैं। आपके स्क्रीन पे स्निपेट है, आप देख रहे हो कि ईयर ऑन ईयर काफ़ी अच्छा जंप है, 9,900 यानी 10,000 करोड़ से 13,000 करोड़। एबिटडा 681 जो बहुत ही कम था उससे बढ़ के 3581 और नेट प्रॉफिट जो था वो 3608, 3608 करोड़ से 4,461। ये तो हो गया ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखोगे तो आप देखोगे 12,000 से 13,000, दो हज़ार पाँच सौ, अ, छाछठ से 3,581 और 4,150 से 4461। तो जंप है लेकिन उतना नहीं जितना एस्टिमेशन में है। क्विकली इसको एक्सपेंड करके देख लेते हैं कि क्या रिजल्ट है। क्वार्टर रिजल्ट हमने खोल लिए हैं, जो हमने अभी देखा 13,717 करोड़ का रेवेन्यू था, लेकिन यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि इनका एक्सपेंस जो है वो ऑलमोस्ट उतना ही है आ, पिछले तीन क्वार्टर से, लेकिन जो इनका फाइनेंसिंग प्रॉफिट है वो इस बार कम हुआ है और इसका रिजल्ट हमको देखने को मिल रहा है प्रॉफिट बिफोर टैक्स में। प्रॉफिट बिफोर टैक्स में देखोगे तो आप पिछली बार पाँच हज़ार पाँच सौ छियासी करोड़ का इनका प्रॉफिट बिफोर टैक्स था, इस बार 5,888 है। अगर मार्च के क्वार्टर में देखोगे जो क्लोजिंग में इसका जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स था वो 5989 था, तो वहाँ से ये नीचे ही आया है। ये इसमें ये इसी पॉइंट पे पाँच हज़ार आठ सौ नौ सौ के पॉइंट पे कंसोलिडेट कर रहा है। फाइनेंसिंग प्रॉफिट मार्जिन जो है वो 23% थे, वो 18 और 14, ये भी हो सकता है कि इस पर इफेक्ट डाल रहा हो। I don't know क्या ऐसा रीज़न था कि एक्सपेक्टेशन एस्टिमेशन में बहुत ऊपर नंबर थे, बट I don't know क्या था। नेट प्रॉफिट देखते हैं तो वो भी 4,461 करोड़ के हैं, मार्च क्वार्टर से अभी भी नीचे हैं। हाँ, पिछले क्यू वन से थोड़े बड़े हुए हैं। तो रिजल्ट जो थे वो ओके ओके है, ऐसा नहीं कि बहुत ख़राब है। नेट एनपीए भी ऑलमोस्ट कम ही हुआ है, बट एक्सपेक्टेशन क्यों, देखिए क्या होता है कि मैं, मैं और आप क्या खरीदेंगे, 4 शेयर 5 शेयर 6 शेयर खरीदेंगे, हमारे एक्सपेक्टेशन एस्टिमेशन से कुछ नहीं होता। जो बड़े प्लेयर्स हैं, बड़े कैपिटलिस्ट हैं, कैपिटल फंड मैनेजमेंट है, म्यूचुअल फंड है, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विसेज हैं, वो खरीदेंगे लाखों करोड़ों में, तो उनके एक्सपेक्टेशंस पे डिपेंड करता है। तो ये उतना अच्छा रिजल्ट नहीं है उनके हिसाब से। प्री पोजिशनिंग नाम की भी एक चीज़ होती है, मार्केट ने प्री पोजीशन पहले कर लिया था। अगर आप Kotak Mahindra Bank का हमने चार्ट को लिया ज़ीरोधा पे, अगेन अगर आपके पास अकाउंट नहीं है, लिंक है डिस्क्रिप्शन पे जाइए, अकाउंट बनाइए क्लिक करके। अगर आप Kotak Mahindra Bank का रिजल्ट देखोगे तो लगातार इसने लोअर हाई बनने शुरू कर दिए थे। ये जून से ही एक्सपेक्ट कर रहा है यहाँ पर, तो मार्केट में ऐसा नहीं कि नए हैं कि, अ, कि इसके रिजल्ट जो है वो, अ, थोड़े से ख़राब होंगे, एक्सपेक्टेशन पे फिट नहीं बैठेंगे। लेकिन पॉइंट ये है कि यहाँ पर हम्म, एक सपोर्ट दिख रहा है हल्का सा, तो हो सकता है यहाँ डबल बॉटम बनाए। और लास्ट के डे यानी जो लास्ट फ्राइडे था उसमें अच्छा खासा जंप आया था 2% का, तो हो सकता है कि आगे चल के, अ, एक्सपेक्टेशन हो कुछ लोगों की कि रिजल्ट आए। फिलहाल ये तीनों ही मूविंग एवरेजेस 50, 100 और 200 से नीचे है और यहाँ दोनों, अ, डेथ क्रॉस टाइप का बना के कट कर चुकी हैं, तो मूविंग एवरेज से तीनों नीचे है। सबसे ध्यान देने वाली बात यह है। अब आ जाते हैं इसके आरएसआई पर, तो आरएसआई भी आप देखोगे तो इसी पॉइंट में ये कंसोलिडेट कर रहा है और ये भी एक तरह से लोअर हाई लोअर लो बनाया जा रहा है। हाँ, आ, क्योंकि काफ़ी टाइम से नीचे है तो हल्का सा एक, अ, एमएसीडी में पॉजिटिव कन्वर्जेंस है अगर आप देख रहे हो तो, अ, सिग्नल लाइन ने कट कर दिया है, तो हो सकता है कि एक्सपेक्ट कर रहे हो कि यहाँ से ओ, ये ऊपर की तरफ जाए। इशू क्या है कि मैं, अ, कोटक में मेरी भी पोजीशन है, लेकिन अब इसे Weekly बेसिस पे लगाऊंगा तो आपको दिख जाएगा कि 200 Weekly पर ही सपोर्ट ले रहा है। तो अगर आप देखो तो ये इसी पॉइंट में सपोर्ट कर रहा है, इसी पॉइंट। तो अगर आपको एक बेसिक स्विंग भी लेना है, जो स्विंग ट्रेडर्स होते हैं मेरी तरह, वो हल्का सा इसको स्विंग प्ले करके यहाँ कुछ Weekly बेसिस पे 2-3 वीक में इसको या 2-3 महीने में इसको यहाँ निकाल देंगे 2000 के आसपास। तो यही पोजीशन लेके मैं बैठा हुआ हूँ इसमें, मैं फर्दर इन्वेस्टमेंट इसमें नहीं करूँगा क्योंकि ओवरऑल ग्लोबल, अ, कंडीशंस जो है, इकोनॉमिक कंडीशंस, वो बिल्कुल सही नहीं है, उसको वीडियो के एंड में देख लेंगे। बट फिलहाल आप देख रहे हो कि एक चैनल बना हुआ है, मैं इसको क्लियर कर देता हूँ एक बार, मैं दिखा देता हूँ आपको। एक चैनल बना हुआ है, ये इसका सपोर्ट है, ये इसका रेजिस्टेंस है, जो स्विंग कर सकता है थोड़े टाइम के लिए, होल्ड कर सकता है, वो इसमें पोजीशन प्लान करेगा। कोई भी बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है ये, ये सिर्फ एक समरी है, मेरा एनालिसिस है। आपको इस सिर्फ इसके बेसिस पे ना कभी पोजीशन लेनी है क्योंकि घाटा होगा तो पैसा आपका जाएगा, प्रॉफिट बनेगा तो आप मुझे नहीं दोगे। सिंपल सी बात है, आपको एनालिसिस देखनी है मेरी या किसी की भी, उसके ऊपर आपको फिल्ट्रेशन करके अपनी एनालिसिस करनी है। तो ये हो गया, अ, अ, Kotak बैंक का। अगर आप सेम आपको Monthly भी मैं लगा दूंगा ना, तो Monthly में भी आप देखोगे कि एक सपोर्ट जो है वो बना हुआ है यहाँ पर और एक रेजिस्टेंस जो है कंटिन्यूसली यहाँ बना हुआ है। तो अगर आप, अ, एक रेक्टेंगल टाइप का फॉर्मेशन है, इसमें अगर आप स्विंग कर सकते हो कुछ महीनों के लिए इन्वेस्ट करके तो आप वेल गुड। अ, वैसे भी, अ, जो 50 डेमा है वो काफ़ी, अ, क्लोज आ गई है। Monthly बेसिस पर 50 डेमा बोल रहा हूँ, 50 Monthly एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज जो है वही लास्ट सपोर्ट होता है। तो यहाँ पर आ गया है, तो हो सकता है कि यहाँ से एक पॉजिटिव मूवमेंट आ जाए। रिजल्ट, अ, एक्सपेक्टेशन के हिसाब से जो एक्सपेक्टेशन लिस्ट है उसके हिसाब से उतने अच्छे नहीं है, बट चार्ट हमको बता रहा है कि एक स्विंग के लिए रेडी हो रहा है Kotak Mahindra Bank. आइए अब चलते हैं ICICI Bank के रिजल्ट पे।
ICICI Bank का रिजल्ट आ चुका है, आप देख रहे हो एक स्निपेट आपके सामने जो, अ, ईयरली बेसिस पे देख रहे हो, लास्ट सितंबर से या क्वार्टर से आपको कंटिन्यूसली इंक्रीज दिख रहा है। 28 से 37, 38, 38 9 है तो ऑलमोस्ट 39 समझ लीजिए। एबिटडा में भी जब देखिए 6500 था, यहाँ 15,000, यहाँ 14,000, थोड़ा सा डिक्लाइन है बट ठीक है। नेट प्रॉफिट में आप देखोगे 8,361, 11,014, 11,351, तो तीनों ही बेसिस पर आपको कंटिन्यूसली इंक्रीज दिख रहा है। इसको एक्सपेंड करके देख लेते हैं। अब यहाँ आप देखोगे जो इसके नंबर हैं सेल्स के 38,938 करोड़, ये अब तक के बेस्ट हैं। इत-, इतना इन्होंने रेवेन्यू कभी भी जनरेट नहीं किया। आप, अ, प्रीवियस हिस्ट्री में जाके देख सकते हो। सेम इनके साथ भी ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन का थोड़ा बहुत इशू था, लेकिन फाइनेंसिंग मार्जिन का प्रॉफिट बिफोर टैक्स में भी देखोगे आप तो 15,160, ये भी अब तक इन्होंने, अ, कभी नहीं किया, अब तक का ऑल टाइम हाईएस्ट है। अब आप नेट प्रॉफिट पा जाते हो 11,351 करोड़, ये भी अब तक का बेस्ट है, इतना कुछ नहीं हुआ। तो रिजल्ट तो इनका ठीक है। एक्सपेक्टेशन लिस्ट इसके भी मैं देख रहा था, बहुत high expectation, I don't know क्यों इतना हाई एक्सपेक्टेशन है, गॉड नोज, बट, अ, रिजल्ट जो है स्टैंड अलोन बेसिस पर अगर आप देखो, अ, बिना किसी एक्सपेक्टेशन लिस्ट, लिस्ट के तो ठीक है। चलते हैं इसके भी चार्ट पर देखते हैं, चार्ट क्या बता रहा है हमको। अगेन आप चार्ट देख रहे हो तो रिजल्ट आने से पहले ही उसने नीचे की तरफ मूवमेंट दिखा दिया था, तो ऐसा नहीं कि टॉप पे बैठा है। सेम कोटक बैंक के साथ भी, कोटक बैंक भी रिजल्ट आते आ, जब उनको लगा कि ख़राब है, एक्सपेक्टेशन मार्केट को लगा, तो पहले ही वो काफ़ी नीचे बैठा है, तो गैप डाउन होने के चांसेस कम है। हाँ, 200 डेमा का सपोर्ट 926 के आसपास है, लेकिन आप देखोगे कि पहले भी यहाँ पे सपोर्ट था, तो सपोर्ट थोड़ा सा ऊपर भी है। आप देखोगे यहाँ पे नौ सौ, अ, बीस से 930 के बीच में सपोर्ट है, तो अभी जहाँ पर है वो भी एक अच्छा सपोर्ट है। और, अ, अगर इसको यहाँ से मूव करना है तो आप देखोगे कि हल्का सा ऐसा डबल बॉटम बना के इस, ये ऊपर जाएगा 1000 के आसपास। अगेन 50 और 100 डेमा के नीचे है, लेकिन 200 डेमा के बिल्कुल पास है, तो एक सपोर्ट, अ, हो सकता है ये। अ, इसको हटाते हैं, लगाते हैं R S I. R S I में भी आप देख रहे हो कि डाउनवर्ड जर्नी ही कर रहा है, लेकिन, अ, यहाँ से पहले भी मूव कर चुका है, तो हो सकता है एक मूवमेंट आ जाए। अब अगर आप, अ, अ, मूविंग एवरेज एम ए सी डी में देखोगे तो यहाँ पे एक न-, नेगेटिव की तरफ एक डाइवर्जेंस है, तो म, हो सकता है कि स्टॉक यहाँ पे कंसोलिडेट करे, मार्केट एक्सपेक्टेशन के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन इस पॉइंट पे जो है वो का-, पहले भी काफ़ी बार सपोर्ट ले चुका है, तो हो सकता है यहाँ से एक सपोर्ट ले ले। इसको Weekly बेसिस पे लगा लेते हैं। Weekly बेसिस पे लगा देख रहे हो कि 50 Weekly एक्सपोनेंशियल मूविंग के आसपास इसने पहले भी सपोर्ट लिया है, और जब जब उसके पास आता है तो सपोर्ट लेता है। अब घिस घुसा के ये पास आ चुका है, थोड़ा सा दूर है, 932 के आसपास क-, करंट क्लोजिंग है, और जो 50 डेमा है, 50 Weekly वेमा कह लीजिए, 50 Weekly जो एक्सपोनेंशियल है वो 914 के आसपास है। तो यहाँ से भी आके सपोर्ट ले ले तो कोई हैरानी नहीं होगी। बाकी ऐसा कोई बहुत आउटस्टैंडिंग मोमेंट इसमें है नहीं कि आप यहाँ पर देखोगे। Monthly चार्ट भी आप लगा लो इसका।
तो अभी आपको ऐसा कुछ नहीं मिलेगा, थोड़ा सा ऊपर से डिक्लाइन मिल रहा है, रिजल्ट आने से पहले थोड़ा सा डिक्लाइन आज से भी आ जाता है, तो ऐसा कोई दिक्कत नहीं है फिलहाल। लेकिन इसका चार्ट पॉजिटिव है, अगर आप देखोगे तो 200 डेमा के पास है डेली बेसिस पर और Weekly बेसिस पर है 50 Weekly एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के पास, जहां से इसने पहले भी प्रीवियस हिस्ट्री को देखते हुए पहले भी इसने यहाँ से बाउंस लिया है, तो एक अच्छी बात है। अब आ जाते हैं Global Cues पे। Global Cues अच्छे नहीं हैं। अब आ जाते हैं ग्लोबल व्यूज़ पे। ग्लोबल व्यूज़ अच्छे नहीं हैं। ये एस एन पी इंडेक्स है, लास्ट क्लोज हुआ था ये फ्राइडे को, तो 200 डेमा के नीचे हुआ है। इंडेक्स ही 200 डेमा के नीचे क्लोज हुआ है, बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। नैस्डैक देखोगे ये 200 डेमा के आसपास जाना है, लेकिन इससे मतलब नहीं है, इसमें जब मोस्टली टेक कंपनी है। डाउ जोन्स देखिए ये भी 200 डेमा के नीचे है और काफ़ी नीचे बहुत ही तेज़ी से आ गया है। विक्स एक बहुत, विक्स में जो जंप है वो आप देख रहे हो कि विक्स मतलब वोलेटिलिटी इंडेक्स, ये यूएस का वोलेटिलिटी इंडेक्स है, काफ़ी इसमें मूवमेंट है। क्रूड जो है वो अपने एक अलग हाई पर है और उसको नीचे आने के लिए कोई मदद नहीं मिल रही है। Dollar Index अपनी अलग हाई बना के सस्टेन कर रहा है। और यहाँ पर आ जाती हैं सबसे इंपॉर्टेंट यूएस की बॉन्ड्स। अगर आप 10 ईयर की बॉन्ड यील्ड देखिए तो वो एक अलग ही हाई पे बैठी है, वो 5 को टच करके आई है, 5%। अगर स्टेबल बॉन्ड्स में पैसा मिलेगा और बॉन्ड्स इतनी हाई रहेंगी इतना, तो इन्वेस्टर्स यहाँ से जाके वहाँ बॉन्ड्स में पैसा डालेंगे और एक स्टेबल पैसा कमाएंगे। यहाँ India आके उनको करेंसी एक्सचेंज में भी उनको लॉस होने के चांसेस हैं। तो काफ़ी ऊपर इनके बॉन्ड यील्ड्स है। इंटरेस्ट रेट अगर हाई होंगे तो India में भी इंटरेस्ट रेट हाई करने पड़ेंगे आरबीआई को। फिलहाल आरबीआई ने बोला कि वो नहीं करेंगे, बट अगर यूएस को करने पड़े तो India को भी करने ही पड़ेंगे। जब इतने हाई इंटरेस्ट होंगे India में तो लोन जो देंगे वो भी हाई इंटरेस्ट पे देंगे। अगर लोन हाई इंटरेस्ट पे देंगे बैंक्स, तो लोन लेने वाले कम लोग होंगे और जो लेंगे उसमें डिफ़ॉल्ट करने के चांसेस ज़्यादा हैं, एनपीए के चांसेस भी ज़्यादा हैं। तो ये एक अलग कहानी है। और सेम कहानी आप देखोगे, ये तो 10 ईयर की बॉन्ड होगी, आप 2 ईयर की बॉन्ड यील्ड देखोगे तो हल्का सा कूल ऑफ भले ही हुआ है, लेकिन ये भी 5 के ऊपर ही है अभी भी, तो काफ़ी ज़्यादा हाई है। Gold में जो आप सर्ज देख रहे हो, ये, ये Gold का सर्ज है। Gold एक अलग लेवल पर ही पहुंचा हुआ है। जब Gold ऊपर जाता है जनरली, जनरली मतलब एक देखा गया है कि जब Gold ऊपर जाता है तो इक्विटी मार्केट नीचे जाते हैं, क्योंकि कोई ना कोई तो इन्वेस्टमेंट कर रहा है इनमें। हाँ, जो इक्विटी से पैसा निकाल रहा है वो Gold में कर रहा है, जो Gold से पैसा निकाल रहा है वो इक्विटी में कर रहा है। तो Global Cues उतने अच्छे नहीं हैं, ये हमको ध्यान देने वाली बात है। तो ये हो गए हमारे रिजल्ट्स। हमने रिजल्ट्स देख लिए कोटक बैंक के, ICICI Bank के, Global Cues देख लिए। चाहो तो आप एक काम कर सकते हो, यहाँ पे आप बैंक निफ्टी भी देख सकते हो। निफ्टी बैंक भी दो दिन लगातार गैप डाउन हुआ। गैप डाउन होने के बाद थोड़ी सी बाइंग भले ही आ गई, लेकिन 200 डे मूविंग एवरेज को ये टेस्ट कर रहा है। अगर ये टूटेगा तो फिर कहाँ जाएगा गॉड नोज। तो क्रूशियल जंक्शन पर है, काइंड ऑफ मेक और ब्रेक पर है।
Global Cues साथ नहीं दे रहे हैं, तो ये होगी, ये इंटरेस्टिंग होगी। तो आप इन्वेस्टमेंट करने से पहले चार बार सोचिएगा, थोड़ा कैश होना चाहिए अगर मार्केट काफ़ी नीचे आता है तो, ताकि आप फिर से बाइंग कर पाओ। तो ये था रिजल्ट ICICI Bank का, कोटक बैंक का, निफ्टी बैंक, Global Cues. कैसे लगी एनालिसिस जरूर शेयर करिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ शेयर करिए। हमारे नए चैनल है, हमें सब्सक्राइबर्स की वैसे भी बहुत आवश्यकता है। आपके लाइक शेयर से हमारा वीडियो प्रोपोगेट होगा और भी लोगों के पास आएगा। अगर कुछ आप अपने पॉइंट्स शेयर करना चाहते हैं कमेंट्स में ज़रूर शेयर करिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।